हेलो दोस्तों, अपना YouTube channel Jitendra test series Hot trick में आप सभी का स्वागत है। आज मैं इम्तियाज़ अहमद के बिहार एक परिचय से महत्वपूर्ण सवाल लेके आपके बीच मौजूद हूँ। चलिए देर न करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला पॉइंट है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में भारत में सोलह महाजनपदों का उदय हुआ। इनमें कितने महाजनपद वर्तमान बिहार के क्षेत्रों में स्थित थी? ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार, ऑप्शन डी पाँच। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी तीन। सोलह महाजनपदों के बारे में जानकारी बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय से मिलती है। नेक्स्ट दूसरा सवाल है, निम्न में से कौन सा महाजनपद वर्तमान बिहार के क्षेत्र में स्थित नहीं था? Option A Anga, option B Vajji, option C Vatsa, option D Magadh. सही जवाब हो जाएगा option C Vatsa. Next question तीसरा, बिहार के किस क्षेत्रों में अंग महाजनपद स्थित था? ऑप्शन ए पटना एवं गया, ऑप्शन बी मुजफ्फरपुर एवं वैशाली, ऑप्शन सी भागलपुर एवं मुंगेर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी भागलपुर एवं मुंगेर। नेक्स्ट क्वेश्चन चौथा क्वेश्चन, अंग महाजनपद की राजधानी थी? Option A Gaya, option B Girivraj, option C Vaishali, option D Champa. सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी चंपा। बुद्ध के समय तक चंपा की गणना भारत के छह महानगरियों में की जाती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पांचवा, बिहार के पटना तथा गया का जिला किस महाजनपद में सम्मिलित था? Option A Anga, option B Magadh, option C Vajji, option D Asmaka. सही जवाब हो जाएगा option B Magadh. Next question छठा, मगध महाजनपद की राजधानी थी? Option A Girivraj Rajgir, option B Pataliputra Patna, option C Gaya, option D Champa. सही जवाब हो जाएगा option A Girivraj Rajgir. Next question सातवां, मगध तथा अंग महाजनपद को कौन सी नदी पृथक करती थी? ऑप्शन ए अस्सी नदी, ऑप्शन बी वरुण नदी, ऑप्शन सी चंपा नदी, ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी चंपा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन आठवां, बिहार में स्थित कौन सा महाजनपद आठ राज्यों का एक संघ था? Option A Magadh, option B Vajji, option C Anga, option D उपयुक्त सभी। सही जवाब हो जाएगा option B Vajji. Next question नौवां क्वेश्चन, बज्जी संघ में कौन सा राज्य सम्मिलित नहीं थी? Option A Licchavi, option B Gyatraka, option C Videha, option D Chedi. सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी चेदी।
नेक्स्ट क्वेश्चन दसवां, बज्जी संघ की राजधानी थी। Option A Vaishali, option B Muzaffarpur, option C Kundagram, option D Mithila. सही जवाब हो जाएगा option A Vaishali. Next question ग्यारहवां, बिहार के भागों में स्थित कौन सा महाजनपद में गणतंत्र था? Option A Magadh, option B Vajji, option C Anga, option D उपयुक्त सभी में। सही जवाब हो जाएगा option B Vajji. Next question बारहवां, ईसा पूर्व छठी शताब्दी सदी में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ थी? Option A Vaishali, option B Athens, option C Sparta, option D Pataliputra. सही जवाब ऑप्शन ए वैशाली। नेक्स्ट तेरहवा क्वेश्चन, मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? Option A Pataliputra, option B Vaishali, option C Girivraj Rajgir, option D Champa. सही जवाब option C Girivraj Rajgir. Next question चौदहवा, प्राचीन भारत के सोलह महाजनपदों में से एक था। Option A Champa, option B Nalanda, option C Vaishali, option D Anga. सही जवाब ऑप्शन डी अंग। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रहवा, विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया? Option A Maurya, option B Nanda, option C Gupta, option D Licchavi. सही जवाब ऑप्शन डी लिच्छवी। महाजनपद के बाद Jain dharm से संबंधित महत्वपूर्ण सवाल। पहला है, Jain dharm के वास्तविक संस्थापक और चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थंकर महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? Option A Pava, option B Lumbini, option C Kundagram, option C D Kushinara. सही जवाब है ऑप्शन सी कुंडग्राम। महावीर का बचपन का नाम वर्धमान था। नेक्स्ट क्वेश्चन दूसरा, महावीर के जन्म स्थल कुंडग्राम बिहार के किस जिले में है? Option A Patna, option B Vaishali, option C Munger, option D Champaran. सही जवाब ऑप्शन बी वैशाली। महावीर स्वामी का जन्म का वर्ष आमतौर पर 540 ईसा पूर्व माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन तीसरा, महावीर स्वामी के पिता सिद्धार्थ का संबंध था। ऑप्शन ए सारनाथ से, ऑप्शन बी विदेह से, ऑप्शन सी बज्जी संघ से, ऑप्शन डी कपिल वस्तु से। सही जवाब ऑप्शन सी बज्जी संघ से। सिद्धार्थ बज्जी संघ के एक गणराज कुंडग्राम के ज्ञात्रिक क्षत्रियों के प्रमुख थे। नेक्स्ट चौथा है, महावीर स्वामी की माता त्रिशला विदेह दत्ता राजकुमारी थी। ऑप्शन ए लिच्छवी की, ऑप्शन बी सारनाथ की, ऑप्शन सी विदेह की, ऑप्शन डी अंग की। सही जवाब ऑप्शन ए लिच्छवी की। त्रिशला लिच्छवी प्रमुख चेटक की बहन थी। नेक्स्ट सवाल पांचवा, महावीर स्वामी ने अपना अंतिम उपदेश दिया था। ऑप्शन ए पावापुरी में, ऑप्शन बी कपिलवस्तु में, ऑप्शन सी वैशाली में, ऑप्शन डी कौशाम्बी में। सही जवाब ऑप्शन ए पावापुरी में। पावापुरी बिहार के नालंदा जिला में स्थित है। नेक्स्ट सवाल छठा, महावीर की मृत्यु निर्वाण हुई थी।
ऑप्शन ए वैशाली में, ऑप्शन बी पावापुरी में, ऑप्शन सी विदेह में, ऑप्शन डी राजगृह में। सही जवाब ऑप्शन बी पावापुरी में। नेक्स्ट सवाल, छठ सातवां सवाल, प्रथम जैन संगीति का आयोजन हुआ था। ऑप्शन ए पाटलिपुत्र में, ऑप्शन बी बल्लभी में, ऑप्शन सी वैशाली में, ऑप्शन डी राजगृह में। सही जवाब ऑप्शन ए पाटलिपुत्र में। नेक्स्ट सवाल, आठवां सवाल, प्रथम जैन संगीति का आयोजन किसके शासन काल में हुआ था? Option A Chandragupta Maurya, option B Ajatashatru, option C Ashoka, option D Kanishka. सही जवाब option A Chandragupta Maurya. Next सवाल, नौवां सवाल, प्रथम जैन संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? Option A Devardhi Kshamashraman, option B Mahakashyap, option C Shabkamir, option D Sthulabhadra. सही जवाब ऑप्शन डी स्थूलभद्र। नेक्स्ट सवाल, दसवां सवाल, प्रथम जैन संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ था जिसमें कार्य हुए। ऑप्शन ए जैन धर्म ग्रंथों को अंतिम रूप से संकलित कर लिपिबद्ध किया गया। ऑप्शन बी जैन धर्म के महत्वपूर्ण बारह अंगों का प्रणयन किया गया एवं जैन धर्म के भागों श्वेतांबर एवं दिगंबर में विभाजन हुआ। ऑप्शन सी उपयुक्त ए और बी दोनों। ऑप्शन डी न ही ए और न ही बी। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। जैन धर्म के महत्वपूर्ण बारह अंगों का प्रणयन किया गया और जैन धर्म के भागों श्वेतांबर एवं दिगंबर में विभाजित हुआ। नेक्स्ट सवाल, ग्यारहवां सवाल, जैन धर्म के बारहवें तीर्थंकर वसुपूज्य की जन्म स्थली थी। Option A Gaya, option B Patna, option C Champa, option D Vaishali. सही जवाब ऑप्शन सी चंपा। कुछ बौद्ध धर्म से महत्वपूर्ण सवाल। सवाल नंबर एक, बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध ने गृह त्याग के उपरांत सर्वप्रथम गए थे। Option A Uruvela Bodhgaya, option B Vaishali के समीप अलार कला के आश्रम, option C Sarnath, option D उपयुक्त में से कोई नहीं। सही जवाब ऑप्शन बी वैशाली के समीप अलार कलार के आश्रम। नेक्स्ट सवाल, दूसरा सवाल, गौतम बुद्ध को कहाँ कौंडिल्य और पांच ब्राह्मण मिले? Option A Uruvela Bodhgaya, option B Vaishali, option C Pataliputra, option D Sarnath. सही जवाब option A Uruvela Bodhgaya. Next सवाल, तीसरा सवाल, गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। ऑप्शन ए बोधगया में, ऑप्शन बी जृंभिक ग्राम में, ऑप्शन सी कुशीनरा में, ऑप्शन डी सारनाथ में। सही जवाब ऑप्शन ए बोधगया में। नेक्स्ट सवाल, चौथा सवाल, गौतम बुद्ध को किस नदी के किनारे ज्ञान की प्राप्ति हुई? Option A Ganga, option B Niranjana, option C Gandak, option D Son. सही जवाब ऑप्शन बी निरंजना।
उन्हें ज्ञान की प्राप्ति बोध गया में निरंजना नदी के किनारे एक पीपल वृक्ष के नीचे हुई थी। नेक्स्ट सवाल, पांचवा सवाल, राजगृह में आयोजित प्रथम बौद्ध संगीति में कौन से कार्य हुए? ऑप्शन ए, बौद्ध धर्म दो भागों यानी स्थाविर और महासंघिक के रूप में विभाजित हुआ। ऑप्शन बी, बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन सूत पिटक एवं विनय पिटक में हुआ। ऑप्शन सी, बौद्ध धर्म दो भागों यानी हीनयान और महायान संप्रदायों में बटा। ऑप्शन डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही जवाब ऑप्शन बी, बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन सूत पिटक एवं विनय पिटक में हुआ। नेक्स्ट सवाल, छठा सवाल, द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन वैशाली में हुआ, इसमें किए गए कार्य कार्य थे। ऑप्शन ए, बौद्ध धर्म दो भागों स्थाविर और महासंघिक के रूप में विभाजित हुआ। ऑप्शन बी, बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन सूत पिटक और विनय पिटक में हुआ। ऑप्शन सी, कुछ कठोर नियम बनाए गए और अभिधम्म पिटक का संकलन हुआ। ऑप्शन डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही जवाब ऑप्शन ए, बौद्ध धर्म दो भागों स्थाविर और महासंघिक के रूप में विभाजित हुआ। नेक्स्ट सवाल, सतवां सवाल, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ, इसमें किए गए कार्य थे। ऑप्शन ए, बौद्ध धर्म का दो भागों यानी हीनयान और महायान संप्रदायों में विभाजन। ऑप्शन बी, बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन सूत और विनय पिटक में हुआ। ऑप्शन सी, बौद्ध धर्म का दो भागों स्थाविर और महासंघिक के रूप में विभाजन। ऑप्शन डी, कुछ कठोर नियम बनाए गए तथा अभिधम्म पिटक का संकलन हुआ। सही जवाब ऑप्शन डी, कुछ कठोर नियम बनाए गए तथा अभिधम्म पिटक का संकलन हुआ। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन लगभग दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में हुआ था। नेक्स्ट सवाल, आठवां सवाल, निम्नांकित में से किस नगर से महात्मा बुद्ध का घनिष्ठ संबंध रहा है? Option A Bodh Gaya, option B Rajgir, option C Vaishali, option D उपयुक्त सभी। सही जवाब ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। नेक्स्ट सवाल, नौवां सवाल, महात्मा बुद्ध ने पाटलिपुत्र के विनाश के कारणों की भविष्यवाणी की थी, उनमें सम्मिलित थी। ऑप्शन ए बाढ़, ऑप्शन बी अग्नि, ऑप्शन सी आंतरिक कलह, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। सही जवाब ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। नेक्स्ट सवाल, दसवां सवाल, बोध गया में महाबोधि मंदिर बनाया गया जहां ऑप्शन ए गौतम बुद्ध पैदा हुए थे, ऑप्शन बी गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ, ऑप्शन सी गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन दिया, ऑप्शन डी गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई थी। सही जवाब ऑप्शन बी गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ। नेक्स्ट सवाल, ग्यारहवां सवाल, प्रसिद्ध बौद्ध सारिपुत्र का जन्म हुआ था। ऑप्शन ए नालंदा में, ऑप्शन बी वैशाली में, ऑप्शन सी गया में, ऑप्शन डी पटना में। सही जवाब ऑप्शन ए नालंदा में।
दोस्तों, यदि आप वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए। साथ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर ले, जिससे कि जब भी मैं आपके लिए प्रतियोगी परीक्षा से संबंधित सवाल लाऊं तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। धन्यवाद।